Hello and welcome to SMS. तो गाइज नॉर्मली stock market में कभी कोई stock हज़ार, आठ सौ, पंद्रह सौ के आसपास ट्रेड कर रहा होता है और अगले ही दिन एकदम से वो stock सौ पचास के आसपास ट्रेड करने लगता है और हम नॉर्मली क्या करते हैं, बिना सोचे समझे, बिना किसी इन्वेस्टिगेशन के उस stock में invest कर देते हैं और फ्यूचर के लिए एक बड़ा लॉस बुक कर लेते हैं। बट हमें without investigation as a retail investor कभी भी किसी भी stock में invest नहीं करना चाहिए। तो ऐसे ही एक stock के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, नाम है मिर्जा इंटरनेशनल लिमिटेड। उसका फुल analysis आज हम करेंगे कि क्या रीजंस हैं कि stock एकदम से penny stock के दाम पर ट्रेड कर, करने लग गया और क्या हमें इस stock को एक अपॉर्चुनिटी की तरह देखना चाहिए या फिर इसमें invest नहीं करना चाहिए। अगर बात करें मिर्ज़ा इंटरनेशनल्स के ओवरऑल रेवेन्यू की तो लगभग 69% रेवेन्यू इसका इंडिया से आता है, 18% यूके से, 5 टू 6% यूएस से और 6 to 7% rest of the world से इसका रेवेन्यू आता है। मेजर रेवेन्यू जनरेशन इंडिया से ही आता है, बट ओवरऑल ये फॉरेन में भी एक्सपेंडेड है। तो अगर हम बात करें ओवरऑल बिजनेस की तो लेदर फुटवेयर का इनका बिजनेस है, पर सिर्फ इतना ही अगर हम देख के इसमें invest कर देते हैं तो वो फुल analysis नहीं होगा और हम अपने पैसे को लॉस में भी डाल सकते हैं। बट अगर हमें कंप्लीट analysis करना है तो उसके लिए हमें देखना होगा कि बिजनेस एरिया कौन सा है कंपनी का, बिजनेस सेगमेंट्स कौन से हैं और फ्यूचर प्लान्स क्या-क्या हैं कंपनी के। तो बिजनेस की बात करें तो सालों से मिर्ज़ा इंटरनेशनल्स काम कर रहा है लेदर फुटवेयर्स के काम में, बट रिसेंटली इन्होंने क्या किया है कि redtape को अपने बिजनेस से डीमर्ज करने का डिसाइड किया है। तो जब भी एक लिस्टेड कंपनी डीमर्ज करती है तो दो या फिर तीन एंटिटीज़ बनती हैं बेस्ड ऑन डीमर्जर्स डिसीजंस। ऐसे में एग्जिस्टिंग एंटिटी की इक्विटी भी स्पिन ऑफ हो जाती है साथ ही साथ। फॉर एग्जांपल अगर एक पर्टिकुलर stock हज़ार रुपये पे ट्रेड कर रहा है और बिजनेस उसका हज़ार करोड़ का है तो उस कंपनी से एक पर्टिकुलर कंपनी डिमर्ज होती है जिसका इवोल्यूशन लगभग 300 करोड़ के आसपास का है, तो share दोनों कंपनीज के रेश को रेशियो में डिवाइड करके देने का डिसाइड किया जाता है। ऐसे में जो पेरेंट कंपनी है उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन डिमर्ज हो रही कंपनी के रेशियो में कम हो जाएगा और कैलकुलेशन के बाद में एक नया मार्केट कैपिटलाइजेशन डिसाइड होगा। सारे फंडामेंटल्स जो हैं वो भी डिफरेंट होंगे। और यहाँ पे मिर्ज़ा इंटरनेशनल्स के साथ भी यही हुआ है, ऐसा ही कुछ हुआ है इनके साथ, इनके भी share प्राइस में डाउनफॉल आया है इसी वजह से ये भी अपनी एंटिटी को डीमर्ज कर रही है। बात करें अगर demerger एंटिटी redtape की तो पिछले कई सालों से ये क्लॉथिंग और फुटवेयर इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं। demerger की अगर बात करें तो demerger डिसाइड हुआ था one is to one ratio का। दैट मीन्स कि जिसके पास मिर्जा इंटरनेशनल्स का एक share है उसे मिलेगा मिर्जा इंटरनेशनल्स का एक share और साथ ही साथ में redtape का भी एक share उसे मिलेगा एक्स demerger डेट पे। एक्स demerger डेट 29 मार्च 2023 की डिसाइड हुई थी। दैट मीन्स कि 29 मार्च को एक प्राइस कैलकुलेट हुआ बहुत कंपनीज के लिए। redtape की लिस्टिंग अभी डिसाइड हुई नहीं है, बट 29 मार्च को मिर्जा इंटरनेशनल्स एक नए share प्राइस पे ट्रेड हुआ जिसके बारे में हम बात करेंगे। फिलहाल अगर हम बात करें इन्वेस्टमेंट की तो किसी भी कंपनी के बारे में हमें ये देखना होता है कि कंपनी रेवेन्यू जनरेट कर पा रही है या नहीं, सेल्स में ग्रोथ हो रही है या नहीं हो रही है, प्रॉफिटेबिलिटी जनरेट कर पा रही है या नहीं कर पा रही है, कंसिस्टेंटली अगर प्रॉफिट जनरेट कर रही है कंपनी और कंसिस्टेंटली डिविडेंड प्रोवाइड करवा रही है कंपनी, तो ये एक प्लस पॉइंट पॉइंट होता है हमारे लिए। अगर हम बात करें मिर्ज़ा इंटरनेशनल्स की तो 2016 से 2020 तक इन्होंने कंसिस्टेंटली डिविडेंड पे किया है, बट पिछले दो साल से इन्होंने कोई भी डिविडेंड पे आउट नहीं किया है अपने शेयर होल्डर्स को। एक नेगेटिव सेंटिमेंट पैदा हो सकता है इन्वेस्टर्स के मन में। पर अगर हम बात करें शेयर होल्डिंग की तो 71 परसेंट के आसपास इसमें प्रोमोटर्स होल्डिंग है, 22 परसेंट के आसपास पब्लिक होल्डिंग है और 5 परसेंट के आसपास एफआईआई होल्डिंग है। एफआईआई होल्डिंग इसमें इंक्रीज हो रही है कुछ टाइम से। अगर रेवेन्यू की, सेल्स की बात करें, फाइनेंस की बात करें तो सब कुछ इसमें ईयर ऑन ईयर ग्रो कर रहा है, प्रॉफिटेबिलिटी भी इसमें ग्रो कर रही है, तो ये एक प्लस पॉइंट होगा हमारे लिए। अगर हम फंडामेंटल्स की बात करें तो कंपनी का शेयर प्राइस फिलहाल फिफ्टी फोर रुपीज़ के आसपास का है। अगर हम देखें इसके बावन वीक लो और बावन वीक हाई को, तो बावन वीक लो इसका फिलहाल ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के आसपास रहा है, बावन वीक हाई थ्री सेवेंटी फाइव के आसपास का रहा है। फेस वैल्यू अभी कंपनी की दो है, मार्केट कैपिटलाइजेशन कंपनी की सेवन फिफ्टी एट हो गई है। बुक वैल्यू पर शेयर 55 का, डिविडेंड यील्ड जैसा कि हमने बताया कि कंपनी कोई भी प्रोवाइड नहीं करवा रही है। तो stock के अगर हम फंडामेंटल्स देखते हैं तो फिलहाल stock अंडर वैल्यूड stock की कैटेगरी में आ रहा है, तो stock को हम buy कर सकते हैं। बट हमें ध्यान में क्या रखना होता है कि हमें क्या देखना है कि इसकी जो demerger एंटिटी है redtape, वो क्या वैल्यू रखती थी इसके ग्रोथ में। फॉर एग्जाम्पल कि अगर redtape 70 परसेंट वेटेज रखता था इसके रेवेन्यू जनरेशन में और मिर्ज़ा इंटरनेशनल का सिर्फ 30 परसेंट रेवेन्यू जनरेशन में वेटेज था, तो क्या आने वाले टाइम में demerger के बाद भी ये आपको ऐसे ही रिटर्न्स बना के दे सकती है जैसा कि ये redtape के साथ प्रोवाइड करवा रही थी। तो बात करें अगर इन्वेस्टमेंट की तो एग्जिस्टिंग जो शेयर होल्डर्स हैं वो कंटिन्यू कर सकते हैं, इसे होल्ड करके रख सकते हैं, बट न्यू इन्वेस्टर्स के लिए फ़िलहाल ये थोड़ा रिस्की हो सकता है। बट फंडामेंटली अगर हम देखते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर हम buy करके रखते हैं तो रिटर्न्स मिलने के चांसेस हमारे काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। बात करें redtape की तो स्टार्टिंग ऑफ मे में एक मीटिंग रखी जाएगी जिसमें डिसाइड किया जाएगा redtape की जो लिस्टिंग है वो की जाएगी और उस पर्टिकुलर डे पे redtape में भी ट्रेडिंग की अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है। जिनके पास ऑलरेडी मिर्ज़ा इंटरनेशनल्स के stock हैं उनके पास redtape के stock भी आ चुके होंगे और लिस्टिंग के बाद वो redtape में भी ट्रेड कर पाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। साथ ही साथ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, take care.